तो खेलों की और खिलाडियों की इतनी अपेक्षा क्यों हो रही है बच्चे घर गाउं छोड़ छोड़ कर आज अबरोड जा रहे हैं नशे का हमें एक बहुत बड़ा इश्यू दिखा आप हरियाना में बदलाव की बात करते हैं जब कि आप आप जानते हो कि यहां की प्रिष्टितिया जो दिल्ली और पंजाब से बिलकुल अलग है तो फिर कैसे फत्यगर पाएंगी हैं साक्षी मलिक ने कुष्टी चोड़ने का ऐलान कर दिया बजरिंग पूनिया ने भी अप पात्र फेंग दिया तो क्या मानते हैं आदमी पार्टी की बदलाव यात्रा हरियाना के पानिपत में पहुंची है और उसका नेतरतव करते हुए आप नेतरी चित्रा सरुवारा हमारे साथ मौजद है वह पानिपत पहुंची अब से कुछी दिर पहले इन्होंने प्रेस व हर्याना में और नब्वी की नब्वे विधान सभाया चार यात्रा हैं कंप्लीट कर रहे हैं एक तरफ उसकी अगवाई प्रदेश अजयक्स सुशील गुपता जी कर रहे हैं तो एक जगे डॉक्टर अशोक तवर जी एक जगे हमारे वरिष्ट उपद्यक शनुराग जी और उत्री हर्याना में इसके अगवाई चौदरी निर्मल सिंग जी ने करनी थी पैर में चोट होने के कारण वो साथ डेली नहीं चल पा रहे हैं तो हम समझते हैं कि दस दिनों में हमें बहुत पॉजिटिविटी ऊर्जा कारे करताओं से और लोगों से आम जनिता से मि हमने तो मुद्दे उठाई कि हम बेरोजगारी में नंबर वान क्यूं हैं क्राइम्स अगेंस विमन इतने बढ़े क्यूं हैं नशा क्यूं बढ़ रहा है हर कोई आज आंदोलन पर क्यूं है क्राइम विवस्ता जो ये विपारियों के शूट आउट गोली ये सब क्यूं हो गाउं छोड़ छोड़ कर आज अबरोड जा रहे हैं नशे का हमें एक बहुत बड़ा इश्यू दिखा मैं गाउं में गई तो छोटी छोटी बच्चियों ने अपने आप से आके बोला कि दिरी हमारा स्कूल बारवी तक करवा दो तो आज बच्चों को आठवी तक आठव इवन 15 से सूपर elected members हैं चाहे वो MP, MLA हों, Nikai के members हों, जिला परिशद हों हम समझते हैं कि ये movement जो शुरू हुई है एक बार दिल्ली आई तो वहां से हटी नहीं पंजाब में इनोंने एक record कायम करा है और ये अभी एक बढ़ती हुई movement है आज का जो समय है digital technology हर तरफ है हर्याना में बदलाव की बात करते है जब कि आप आप जानते हों कि यहां की प्रिश्थितिया जो दिल्ली और पंजाब से बिलकुल अलग है तो फिर कैसे फत्यगर पाई नहीं है देखिए हम समझते हैं कि हमारी स्थिति दिल्ली से शायद अलग हो ठीके जी वह एक यूट पंजाब का युवा पलायन कर रहा था आइलेट्स करके सारे बाहर जा रहे थे आज हमारे हां पर आइलेट्स की इंडस्ट्री बूम कर चुकी है आप गाउं जाएंगे तो गाउं के गाउं खाली मिलेंगे आपके बड़े बड़े निता जेल में है आर्विंद केजरिवा जी अभी भी बाहर हैं और हम समझते हैं इनुसेंट अंटिल प्रूवन गिल्टी जितनों को भाजपा उठा के जेल में डाल रही है कहीं न कहीं ये साफ है कि भाजपा की मनशा आज लोगों को क्लियर होती चली जारी है प्रूपा बोलती है कि सबका साथ सबका विकास किया है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ केमुहिम शुरुआत की है और सबका विकास हो रहे तो फिर बदलाव के क्या जुरूता पड़िये तो है पर बेटियों को पढ़ने को स्कूल नहीं मिल रहे है और बेटियां हमारी अभी जंतर मंतर पर वैठी हुई थी जिसे नए सदन का उदगाटन हमारे मोदी जी कर रहे थे हम समझ रहे हैं इससे बड़ा अप्शगुन नहीं हो सकता था कि देश का जंडा और देश की बेटियां पुलिस के पैरों नीचे रौंदी जा रहे थी उस दिन अभी हम कह रहे ह हैं और भाजपा उन्हीं के पक्ष में दिखिया है हर्याना के आगे अभी भी हमारी महिला कोच का और उन्होंने जो हमारे खेल मंतरी पर इल्जाम लगाएं वह अभी भी कहते हैं मैटर इस ओपन है ना जी उस पर कोई जस्टिस नहीं मिली अब नया नारा लाएं हैं बेट तो क्या मानते हैं जो किस नचे से देखते हैं? एक और प्लेयर है उन्होंने भी का कि मैं अपना पदम श्री भी छोड़ दूँगा तो ये साफ है कि भाजपा जब ये मेडल जीतते हैं तो इनके साथ कूद के टेबल पे तो आ जाते हैं उड़के सारे के सारे लेकिन जब नयाये मांगते हैं और बात करना चाहते हैं तब को अपनी से होगी धर्मेंदर के साथ प्रधीप रेड़ू हर्याना तक